कोरोना महमारी का असर न केवल इंसानी स्वास्थ पर पड़ा बल्कि इंसानी व्यवस्थाओं पर भी इसका गहरा असर पड़ा कोरोना संक्रमन्डी हमारे पर्व त्योहारों को मनाने और उन त्योहारों से जुड़े कारोबार का तरीका भी बदल कर रख दिया तियोहारों में बाजारों में लगने वाली भीड अब ई-कॉमर्स वेबसाइट्स पर लगने लगी है लोग तियोहारों में कपड़ों की खरिदारी तो ऑनलाइन कर लेते हैं लेकिन आगामी बकराईद जैसे तियोहारों में बकरों की खरिदारी कहां से करेंगे तो आपको बता दें कि व्यापारियों ने इसका भी बड़ा जबरदस्त तरीका निकाल लिया है अब व्यापारी शारुक और सल्मान जैसे बक्रों की बिक्री के लिए ओनलाइन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे वाटसाप और इंस्साग्राम का इस्तेमाल करने लगे हैं जी हाँ आपने बिल्कुल सही सुना बक्रों की ओनलाइन बिक्री इस बार इदल जोहा बक्रीद पर मिखार में दूसरे प्रदेशों से बड़ी संख्या में बक्रे मंगाए गए हैं जिसमें ऑनलाइन ओर्डर पर भी बक्रे मंगाए जा रहे हैं आपको बता दें तो मुजफरपुर में अब तक सबसे अधिक कीमत एक लाख बीस हजार के बक्रे की पक्की सराई में मंगवाई गई है इसकी खरीदारी मेवात राजिस्थान से की गई है वहीं आसपास के लोग इस बक्रे को देखने के लिए भी आ रहे हैं जो भी सुनता है वह सवा लाख के बक्रे की एक ज्छलक के लिए पहुँच जाता है वहीं अगर आपको बक्रों की ऑनलाइन खरीद बिक्री की प्रक्रिया के बारे में बताएं तो इंस्टेग्राम और वाटसाप के जरिये ऑनलाइन बिक्री के लिए गठिट समू में व्यापारी अपने बक्री के तस्वीर वीडियो कीमतों के साथ पोस्ट करते हैं जिस ग्राहक को बक्रा पसंद आता है वह जाच करके सौदा कर लेता है आपको यहां हर किसम का बक्रा मिल जाएगा तो वही आपको हर कीमत के बक्रे अवेलिबल हो जाएगे व्यापारियों का कहना है कि सभी ग्रुप के लिंक इंटिनेट पर आसानी से उपलब नहीं शहर और आसबास के इलाकों के ग्राहकों को बक्रा खरीदने में परिशानी नहीं होगी इंटिनेट पर आप आसानी से शहर के व्यापारियों से संपर्ग कर सकते हैं ऑलाइन बक्रे की खरिदारी को लेकर इस्लामपुर के मुहमद मेराज अली बताते हैं कि उन्होंने जैपुर से बक्रा खरीदने के लिए ऑललाइन ओर्डर किया था इसकी कीमत 95,000 है वही इस बार बिहार में राजस्थान के अलवर जैपुर मेवार से बड़ी संख्या में बक्रे बिहार मंगाये जा रहे हैं बक्रीद को लेकर बाजार गुलजार होने लगे हैं Quranा और कप्रा दुकानों पर भीड़ बढ़ने लगी है बाजार में बिर्यानी चावल, मेवा, मसाला की लोग जमकर खरिदारी कर रहे हैं बक्रीद को लेकर रेडिमेट कुर्ता पैजामा की दुकानों पर भी भीड बढ़ गई है तो वहीं आपको बता दें कि बक्रों की ऑनलाइन बिक्री से अब आपको मंडी जाने से छुटकारा मिलेगा ही और साथ में आप आसानी से अपने पसंद के बक्रों की ऑनलाइन ओर्डर भी कर सकते हैं जिससे आपको बिहार में फिर से बढ़ रहे कोरोना संक्रमन से बच्चाओ में सहायता भी मिलेगी और साथ ही साथ अब अपने परिवार के साथ सुरक्षत होकर त्यों हाल भी मना सकेंगे लाइफ सिटीज के लिए प्रणव प्रकाश की रिपोट अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर ले ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें आप हमें ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं धन्यवाद